बिहार के मुजफ्फरपुर में JDU के एक नेता cyber फ्रॉड के चक्कर में आ गए और सस्ते के चक्कर में उन्हें मोटी चपत लग गई। नेताजी ने एक झटके में अस्सी हजार रुपए गंवा दिए। जालसाज उनसे और रकम मांग रहे थे, लेकिन उन्हें ठगी का एहसास हो गया और उन्होंने पुलिस में रिपोर्ट दर्ज करा दी। बताया जा रहा है कि जालसाजों ने खुद को सीआरपीएफ का डीआईजी बताकर नेताजी से संपर्क किया था। ठगों ने नेताजी को बताया कि ट्रांसफर होने की वजह से उन लोगों को अपना सारा फर्नीचर बेचना है। सस्ते में फर्नीचर मिलने की बात पर नेताजी ने डील फाइनल कर ली और जालसाजों के शिकंजे में फंस गए। ये घटना बिहार में सत्ताधारी पार्टी JDU के नेता और कटरा प्रखंड के अध्यक्ष बेचन महतो के साथ हुई। बेचन महतो ने पुलिस को दी गई शिकायत में बताया कि जालसाज ने सोशल मीडिया पर उनसे संपर्क किया और बताया कि उसका नाम जयंत कांत है और वो बेतिया में डीआईजी है। उसने अपने प्रोफाइल पर पुलिस की वर्दी में तस्वीर भी लगा रखी थी। उसने बताया कि सीआरपीएफ में डीआईजी उसके मित्र हैं और उनका ट्रांसफर कश्मीर हो गया है, तो वो अपना सारा फर्नीचर यहीं से बेचकर जाना चाहते हैं। बेचन महतो के मुताबिक वो जालसाजों के झांसे में आ गए और फर्नीचर की तस्वीरें ऑनलाइन देखकर साठ हजार रुपए में डील फाइनल कर ली। इसके बाद जालसाजों ने उन्हें बताया कि पूरा पैसा पेमेंट करने के बाद सीआरपीएफ कैंप से ये सामान उनके पते पर डिलीवर कर दिया जाएगा। उन्होंने इतना पैसा भेज दिया तो फिर जालसाजों ने फोन करके बताया कि गाड़ी का चालान हो गया है और छुड़ाने के लिए इक्कीस हजार रुपए और लगेंगे। बेचन महतो ने इस राशि का भी भुगतान कर दिया। इसके बाद जालसाजों ने सिक्योरिटी के नाम पर बीस हजार रुपए और मांगे। बार बार पैसे मांगे जाने पर बेचन महतो को शक हुआ तो बदमाशों ने कहा कि ये पैसे रिफंडेबल हैं। इसके बाद जालसाजों ने बेचन महतो पर जल्दी से जल्दी भुगतान के लिए दबाव बनाया। तब तक बेचन महतो को ठगी का एहसास हो गया था और उन्होंने पुलिस में शिकायत कर दी, जिसके बाद पुलिस ने cyber ठगी की धाराओं में केस दर्ज करके मामले की छानबीन शुरू कर दी। पुलिस की cyber सेल मामले की जांच कर रही है।